नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एमलोसेफ टीम 40 टाबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, एमलोसेफ टीम 40 टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और एमलोसेफ टीम 40 टाबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि एमलोसेफ टीम टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Amelosefer TM40 एक ब्रैंड नेम है Amelosefer TM टाबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है Amelosefer TM टाबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन Amelodipine 5MG और Telmysarton 40MG होता है जब किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली Amelosefer TM टाबलेट को लेने की सला दे सकता है Amelosefer TM टाबलेट का उप्योग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है यानि जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए Amelosefer TM टाबलेट का उप्योग किया जाता है Amelosefer TM टाबलेट ब्लड प्रेशर को कम करती है और दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने के जोखिम को कम करती है क्योंकि लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वज़ा से kidney failure, heart failure, दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है। एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है। अगर किसी व्यक्ती का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती का ब्लड प्रेशर ज्यादा है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Mlosef TM Tablet की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Mlosef TM Tablet की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान होना, उल्ती आने का मन होना, हातों वपैरों में सूजन होना, पेट में दर्ध होना, चक्कर आना, घबराहट होना, दस्त होना, नींद अधिक आना, कम में दर्ध होना और ब्लड प्रेशर ज्यादा कम होना आदी side effects Mlosef TM Tablet की वज़े से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे कि Mlosef TM Tablet को कैसे लेना recommended होता है. Mlosef TM Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. Mlosef TM Tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं. Mlosef TM Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको Mlosef TM Tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे कि Mlosef TM Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको Mlosef TM Tablet के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए. स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए. और अगर आपके शरीर क वजन ज्यादा है. तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए. इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में लाने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए. प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Mlosef TM Tablet का सेवन क करना सुरक्षत वर रेक्मेंडेड नहीं है. Mlosef TM Tablet मा के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है. और स्तनपान करा रही महिलाओं में Mlosef TM Tablet मा के दूद के जरिये बच्चे तक पहुँच सकती है. और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफे अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Mlosef TM Tablet से संबंधित कोई प्रशन है तो आप कमेंट करके पुछ सकती है.